नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। केवीएस की तरफ से एक नोटिफिकेशन ईमेल के माध्यम से जो है आपको देखने को मिला और ये नोटिफिकेशन आपका जो मैनिपुलेशन वाली एक बार अपडेट देखने को मिली थी उसी से रिलेटेड है। सारी चीजों को समझने से पहले थोड़ा सा फ्लैशबैक में चलते हैं ताकि चीजें और बेहतर आपको समझ में आए। तो एक ईमेल के माध्यम से कुलदीप खर्ब करके यहाँ पर आप नाम देख रहे हैं, इनके द्वारा ईमेल किया गया और केवीएस की जो ऑफिशियल ईमेल आईडी है उस पर ईमेल किया गया और 21 मार्च 2023 को ये मेल किया गया था, जिसमें यहाँ पर इनके द्वारा इल्जाम लगाया गया कि भैया केवीएस का जो एग्जाम हुआ था ना उसमें मैनिपुलेशन की गई थी। किसके किसके द्वारा? तो केवीएस टीचर और जिसमें एक प्रतीक मलिक का इनके द्वारा नाम लिया गया और एक नाम आपका प्रतीक शिवालिक का जो है वो लिया गया। अब प्रतीक मलिक और प्रतीक शिवालिक ये दो जो नाम लिए गए इसको लेकर के यहाँ पर थोड़ी सी टूटी फूटी इंग्लिश में चीजें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। क्या मेंशन की गई हैं? मेंशन ये की गई हैं कि भैया जी जो केवीएस की सारी जानकारी है और ये ऑनलाइन कोचिंग भी चलाते हैं, इन्हीं दोनों के नाम को लेकर के इन्होंने सारी चीजें मेंशन की हैं कि ऑनलाइन कोचिंग चलाते हैं और जो केवीएस के नोटिस वगैरह आते हैं ये पहले ही अपने सोशल मीडिया पर शेयर कर देते हैं, वो भी बिजनेस पर्पस के लिए यूज करते हैं उसका, और साथ ही साथ ऑनलाइन कोचिंग चलाते हैं। तो इन, इनके द्वारा अटैचमेंट भी साथ में जो है वो इसी ईमेल आईडी में भेजे गए, जिसमें इन्होंने कहा कि मैं आपको साथ ही साथ कोचिंग की फीस का और बाकी कुछ अटैचमेंट है वो भी आपको साथ में भेज रहा हूं, तो इसको आप देख लीजिए और इसकी जांच कीजिए। ऐसा इनके द्वारा जो है वो भेजा गया था इनके खिलाफ। अब ये तो भेजा गया था 21 मार्च को, अब इसकी जांच वगैरह हुई तो जांच वगैरह हुई और नोटिफिकेशन एक और देखने को मिला 3 अप्रैल 2023 को। इसमें इनके द्वारा जो केवीएस के प्रमुख हैं उनके द्वारा ये पत्र लिखा गया, सब्जेक्ट इन्हीं को ही लेकर के, जो manipulation KVS teacher Prateek Malik और प्रतीक शिवालिक करके, कि भैया की जो आपने नोटिफिकेशन 21 को भेजा था उसकी कॉपी एक लगाई है हमने और जो भी एलिगेशन लगाए गए थे उन एलिगेशन को यहाँ पर हमने मेंशन किया है और ये भी बताया है कि भैया ये चीज़ जो एक करते हैं, यानी कि जो एलिगेशन लगाए गए थे ना उसी को लेकर के लिखा गया है कि ये पहले भी इनके द्वारा ऐसा किया जाता रहा है, पास्ट में भी देख लेगा ना, past also he was found floating various information of KVS in social media. तो इस तरीके से सारी चीजें लिखी और ये कहा गया कि जो भी है चेक करो, जांचो और जल्दी से जल्दी जो आपका अथॉरिटी है वो मुझे सूचना दे, डिटेल में रिपोर्ट जो है मुझे सौंपे। तो वो इनके द्वारा लिखा गया। शशिकांत शर्मा है असिस्टेंट कमिश्नर, इनके द्वारा जो है ये लिखा गया 3 अप्रैल को। अब एक और 5 अप्रैल को नोटिफिकेशन ये हमने आपको दिखाया था, आपको याद होगा तो, तो लखनऊ के सभी संभाग को लिखा गया कि देखिए जो मैनिपुलेशन वाला नोटिफिकेशन था, हेर फेर वाला नोटिफिकेशन था, वो हमारा विषय है और इस तरीके वाली जो सारी घटनाएं हैं आप देखिए कि संपूर्ण लखनऊ में जितने भी केवीएस चल रहे हैं, क्या ऐसी कोई भी घटना जो है सोशल मीडिया पर, जो केवीएस की जो भी आंतरिक घटना है, कोई भ्रामक जानकारी, वो सोशल मीडिया पर जो वायरल हो रही है उसमें कोई केवीएस का टीचर लिप्त ना हो, इस चीज को कृपया निगरानी रखें। तो सभी लखनऊ संभाग को ये लिखा गया। फिर एक और नोटिफिकेशन देखने को मिला, वो नोटिफिकेशन देखने को मिला सबसे लेटेस्ट 11 अप्रैल 2023 को, और इस नोटिफिकेशन में प्राचार्य वृंद समस्त केंद्रीय विद्यालय चंडीगढ़ संभाग को ये नोटिफिकेशन लिखा गया। और यहाँ पर भी विषय वही है, यहाँ पर भी देखेंगे तो पत्रांक संख्या उसी को ही मेंशन किया गया है 3 अप्रैल 2023 वाले को, जिसमें exam manipulate by KVS teacher करके वही नाम लिखे हुए हैं। और यहाँ पर भी देखेंगे तो ये पत्रांक संख्या दी गई है, ये आप मैच भी कर सकते हैं इस पत्रांक संख्या से। तो इसी को ही लेकर के यहाँ पर मेंशन किया गया और यहाँ पर भी वही सेम चीज बताई गई कि आप जो है इस बात का सुनिश्चित करें कि आपके विद्यालय का कोई भी शिक्षक इस प्रकार की गतिविधियों में संलिप्त जो है वो ना हो। तो उम्मीद करते हैं आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब एक चीज को ये भी समझ लीजिए कि ये जो संलिप्तता दो नाम जो लिए गए, ये सही है गलत है, ये तो इनके द्वारा नहीं इसमें क्लियर किया गया है। ये केवल कहा गया है कि इस प्रकार की जो घटनाएं हैं वो आपके पूरे संभाग में नहीं हो रही, इसकी जांच जरूर कर लें। बाकी जितनी भी एलिगेशन लगाए गए थे उसकी जांच जरूर होनी चाहिए, क्योंकि अगर वाकई में कोई दोषी है तो कहीं ना कहीं उसको जो भी उचित सजा है वो मिलनी चाहिए ताकि बाकी का नुकसान ना हो। और अगर बेगुनाह है तो उसका नाम नहीं खराब होना चाहिए कि इधर उधर सोशल मीडिया पर नाम खराब हो रहा है। तो यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। आपका क्या कहना है कमेंट में अवश्य बताइएगा। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।